सो गाइज, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ग्रिप कैसे चेंज किया जाता है खेलने के time, forehand to backhand या backhand to forehand. साथ ही साथ पांच एक्सरसाइज बताऊंगा ग्रिप चेंजिंग का। अगर आप ये रेगुलर बेसिस में करते हो तो आपको काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो जब मैं बैडमिंटन खेलने स्टार्ट किया तो शटल मेरे इधर आई तो मैंने फोर हैंड ग्रिप से मारा, लेकिन शटल मेरे इधर आई तो मैं ग्रिप चेंज नहीं करता था और ऐसे ही मारता था, जो कि टोटली रॉन्ग था। इससे क्या है कि पावर भी जनरेट नहीं होता एंड आपके रिस्ट को हर्ट भी होता है। तो उस समय मुझे उतना समझ नहीं था और उस समय मैं काफ़ी नया नया था। तो जब मुझे एक बार पता लगा तो फोर हैंड क्या होता है, बैक हैंड क्या होता है, कौन सी शटल को लेना है, तो उसे इंप्लीमेंट करना डिफिकल्ट हो रहा था, लेकिन रेगुलर प्रैक्टिस से मुझे काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिला। तो जो हमारा पहला एक्सरसाइज है उसमें आपको पहले फोर हैंड ग्रिप से पकड़ना है और इस तरह मारना है, ठीक है। उसके बाद फिर बैक हैंड ग्रिप पकड़ना है और इस तरह करना है। काफ़ी आराम से करेंगे एंड सही करेंगे, ठीक है। ये मेरा forehand backhand, forehand backhand. आराम से एंड सही करने में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर हम एक बार कोई गलत टेक्निक सीख जाते हैं तो उसे बुला कर नई टेक्निक सीखना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है और काफ़ी टाइम टेकिंग भी लगता है। तो अगर हम स्लो करेंगे स्टार्टिंग में लेकिन करेक्ट करेंगे तो काफ़ी सही है। तो forehand backhand, forehand backhand. इसमें अगर आप थोड़ा सा परफेक्शन ले आते हो, धीरे धीरे रेगुलर प्रैक्टिस करते हो तो स्पीड में आपको इंप्रूवमेंट दिखेगा, तो फिर आप स्पीड भी कर सकते हैं। तो अगर आप में से किसी को फोर हैंड ग्रिप कैसे पकड़ते हैं एंड बैक हैंड ग्रिप कैसे पकड़ा जाता है अगर नहीं आता तो उसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाया, मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हो। साथ ही साथ जब आप forehand and backhand कर रहे हो तो आपको ग्रिप को टाइट नहीं पकड़ना है, थोड़ा सा लूज रखेंगे ग्रिप को, ठीक है। ग्रिप को हम टाइट कब पकड़ते हैं? जब हम शटल को हिट करते हैं। बाकी जब हम ग्रिप चेंज कर रहे हैं तो लूज रहेगा रैकेट। तो जैसे कि आप देख सकते हो जब मैं ये दोनों कर रहा हूँ तो मुझे काफ़ी टाइम मिल जा रहा है forehand to backhand change करने में। इसमें थोड़ा सा लेवल अप करना है तो हमें थोड़ा सा ऐसे मारना है, forehand backhand, forehand backhand. इसमें क्या है कि थोड़ा कम टाइम मिल रहा है, इसमें ज़्यादा हो जाता है, इसमें कम हो जाता है, तो आप ये भी कर सकते हैं। आप में से कुछ लोग को ये करना थोड़ा सा डिफिकल्टी हो सकता है स्टार्टिंग में, लेकिन आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप ये एक बार सीख गए तो ये ऑटोमेटिकली आपका ग्रिप चेंज होगा। बैडमिंटन खेलने के टाइम आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा। तो आप ग्रिप चेंज करना तो सीख गए, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कौन से शटल को मुझे फोर हैंड ग्रिप से मारना है एंड कौन से शटल को मुझे बैक हैंड ग्रिप से। तो इस टॉपिक में हम पूरा और डिटेल में बात करेंगे, मैं अभी थोड़ा ऊपर ऊपर से बता देता हूँ। तो जो शटल मेरे राइट साइड में आएगी उसे मुझे फोर हैंड ग्रिप से मारना है, जो शटल मेरे लेफ्ट साइड में आएगी उसे मुझे बैक हैंड ग्रिप से मारना है, ठीक है। और जो मेरे बैक हैंड शॉट हो गए, बैक हैंड टॉस ड्रॉप, उसे मुझे बेवल ग्रिप से मारना है। इसके ऊपर भी हम कोई और वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। एक्सेप्शन की बात कर लेते हैं तो बैक हैंड ग्रिप से जब हम डबल्स में डिफेंस करते हैं तो शटल मेरे backhand side left hand left hand side आई तो मुझे बैक हैंड ग्रिप से मारना है, और थोड़ा राइट भी आई तो मुझे बैक हैंड ग्रिप का ही यूज़ करना है। एंड फोर हैंड साइड का एक्सेप्शन ये है कि शटल मेरे जितने राइट साइड I तो मुझे उसे फोर हैंड से तो मारना है, लेकिन जो मेरे लेफ्ट साइड में one o'clock side I shuttle तो मुझे ओवर हेड जाके मारना है। तो जो हम ओवर हेड शॉट मारते हैं वो बेसिकली हम फोर हैंड से ही मारते हैं। तो जो हमारा सेकंड एक्सरसाइज है उसमें आपको बैडमिंटन नेट की जरूरत है एंड आपके रैकेट की। तो सबसे पहले आपको फोर हैंड ग्रिप पकड़ना है एंड जो ये व्हाइट वाला इसका स्ट्रिप है इसमें आपको ऐसे मारना है फोर हैंड ग्रिप से। फिर आपको चेंज करना है बैक हैंड ग्रिप से, forehand backhand, forehand backhand. तो आपको आराम से करना है, सही करना है, जैसे कि मैं आपको बताया हूँ, forehand backhand, forehand backhand, forehand backhand, forehand backhand. अगर आप इसमें परफेक्शन ले आते हो तो आप इसमें स्पीड बढ़ा सकते हो, forehand backhand, forehand backhand, forehand backhand, forehand backhand, forehand backhand, forehand backhand. Third है हमारा वॉल प्रैक्टिस। आपको शटल को इस तरह मारना है कि शटल आपके बैकहैंड साइड आए, फिर बैकहैंड से ऐसे मारना है कि वो फोर हैंड आए। अगर आपको ये करने में डिफिकल्टी हो रहा है तो आप वॉल से थोड़ा ज़्यादा पीछे हो सकते हो, साथ ही साथ शटल को थोड़ा ऊपर मार सकते हो, जिससे आपको काफ़ी टाइम मिल जाएगा। जैसे backhand forehand, backhand forehand, backhand forehand, backhand forehand, backhand forehand. Level increase करना है, थोड़ा नीचे मारेंगे, फेस करेंगे। तो गाइस जो हमारा फोर्थ एक्सरसाइज है वो ग्रिप चेंजिंग रैली है। इसमें क्या करना है, दो प्लेयर लगेंगे, वहाँ मेरा पार्टनर है और यहाँ मैं खड़ा हूँ। तो हमेशा मेरे को स्ट्रेट मारना है और उसे क्रॉस मारना है। शटल मुझे फोर हैंड में आई तो स्ट्रेट मारूंगा और बैक हैंड में आई तो स्ट्रेट, और जो मेरा पार्टनर रहेगा वो हमेशा क्रॉस मारेगा। इससे क्या होगा, ग्रिप चेंज होगा दोनों का ही। तो गाइस जो हमारा फिफ्थ एक्सरसाइज है वो specifically forehand and backhand multi shuttle है। जो फीडर है वो पहले फोर हैंड देगा, मैं फोर हैंड मारूंगा एंड then वो बैक हैंड देगा, बैक हैंड। तो इससे ग्रिप चेंजिंग में काफ़ी हेल्प होगा।
सो गाइस, ये थी हमारी आज की वीडियो। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी ग्रिप चेंजिंग की। एंड प्रैक्टिस जरूर करें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। एंड अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना।